हेलो बच्चों, class twelfth chapter seven integrals का Exercise 7.1 का question नंबर सिक्स हम लोग करने जा रहे हैं। देखिए इंटीग्रेशन करना है फोर इंटू ई की power three x plus one, ठीक है। तो इसमें इंटीग्रेशन का फार्मूला कौन सा लगेगा? इसमें इंटीग्रेशन का फार्मूला लगेगा इंटीग्रेशन ऑफ ई की power x d x is equal to e की पावर एक्स प्लस सी, ठीक है। देखिए इंटीग्रेशन के सवाल करने के लिए आपको सारे फार्मूले आते होने चाहिए। फार्मूले आते हैं तो इंटीग्रेशन सबसे आसान चैप्टर पड़ेगा, और अगर फार्मूले नहीं आते हैं तो इंटीग्रेशन के इतना कठिन कोई चैप्टर नहीं है। चलिए करते हैं। तो पहले दोनों टर्म्स अलग अलग कर लेंगे, बराबर इंटीग्रेशन ऑफ फोर इंटू ई की power three x d x plus integration of one d x, ठीक है। फोर कांस्टेंट है, वेरिएबल के साथ में है, बाहर हो जाएगा ई की power three x d x plus one d x. अब इंटीग्रेशन कर देते हैं, फोर ई की पावर थ्री एक्स, तो इसका इंटीग्रेशन तो ई की पावर थ्री एक्स ही आएगा, ठीक है। लेकिन जो ये थ्री एक्स है ये एक्चुअल में एक्स नहीं है, तो इसका हम लोग डिफरेंशिएशन करेंगे। डिफरेंशिएशन करा के इंटीग्रेशन में जो भी इंटीग्रेटेड पार्ट होता है उस उसमें डिवाइड करा देते हैं। तो थ्री एक्स का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, थ्री, भाग करा देंगे तो कितना आ जाएगा नीचे तीन, प्लस वन का इंटीग्रेशन एक्स, जिसके रिस्पेक्ट में आप कर रहे होगे हमेशा इसका इंटीग्रेशन वही वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है, प्लस सी, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं फोर अपान थ्री ई की power three x plus x plus c. ये हो गया आपका आंसर। question नंबर सेवन क्या है, एक्स स्क्वायर फिर ब्रैकेट में है one minus one upon x square d x. देखिए यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर, यहाँ पे नीचे एक्स स्क्वायर है, मतलब कि इंटीग्रेशन का फार्मूला तो यही लगना है, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स बराबर क्या होता है, एक्स की power n plus one upon n plus one plus c. ये फार्मूला यूज होगा यहाँ। सबसे पहले इसमें टर्म है दो, दोनों को अलग अलग कर लेंगे हम लोग, तो ये आ जाएगा x square minus x square into one upon x square का डी एक्स, ठीक है, बराबर एक्स स्क्वायर का अलग इंटीग्रेशन माइनस, ध्यान से देखो ये एक्स स्क्वायर इस एक्स स्क्वायर से कैंसिल आउट, तो वन बचा, यानी कि वन का इंटीग्रेशन अलग, फिर फार्मूला लगा देंगे, एक्स की power two plus one upon two plus one minus x one का इंटीग्रेशन एक्स प्लस सी, क्या आ जाएगा ये सॉल्व होके वन अपान थ्री एक्स की power three minus x plus c, ये आंसर हो गया आपका। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, A x square plus b x plus c, सीधा सीधा सा सवाल है, बड़ा सिंपल सा। देखिए अगर फार्मूले आते हैं तो मैंने पहले भी बताया कि इंटीग्रेशन बहुत आसान एक्सरसाइज है सारी इसकी। ठीक है, इसमें भी काम कुछ नहीं करना, वही करना, सारे टर्म्स अलग अलग कर लीजिए। ए एक्स स्क्वायर का अलग integration plus integration of b x d x plus integration of c d x. अब क्या करेंगे, जो कांस्टेंट टर्म है उन्हें बाहर कर लेंगे, ए बाहर, x square d x plus b x d x plus c one d x. तो ये आ जाएगा, फार्मूला वही लगेगा जो इससे पहले वाले में लगा था, एक्स की power two plus one upon two plus plus b, यहाँ पे एक्स की पावर वन है, दिख नहीं रही, वन है, one plus one upon one plus one plus c into x plus constant, यहाँ पे देखो सी है तो हम कोई और कांस्टेंट यूज करेंगे या सी वन यूज कर लेंगे। ठीक है, तो ये आ जाएगा, ये टू प्लस वन थ्री, तो ये आ जाएगा a by three into x की पावर थ्री प्लस ये क्या आ जाएगा b by two x square plus c x plus c one, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, इंटीग्रेशन करना है two x square plus e की पावर एक्स डी एक्स का। सीधे सीधे से न्यूमेरिकल हैं ये सारे, क्या करेंगे बताओ। सबसे पहले तो सारे टर्म अलग अलग कर लेने हैं, प्लस ई की पावर एक्स डी एक्स अलग। ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। अब कांस्टेंट बाहर निकाल लेंगे, x square d x plus integration of e की पावर एक्स डी एक्स। ठीक है, तो टू, यहाँ पे फार्मूला वही लगना है, x two plus one upon two plus one plus e की पावर एक्स, इसका इंटीग्रेशन वही होगा, प्लस सी, कोई कांस्टेंट, तो ये आ जाएगा two upon three, two plus one two by three, x की पावर थ्री प्लस ई की पावर एक्स प्लस सी, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, बात आ गई समझ में। बड़े छोटे छोटे बड़े आसान से न्यूमेरिकल है। क्वेश्चन नंबर दस करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस में क्या करेंगे हम लोग, देखो root x minus one upon root x का स्क्वायर लिखा हुआ है। ठीक है, तो पहले स्क्वायर ओपन कर लेते हैं। स्क्वायर ओपन करेंगे तो a square plus b square और minus two a b, a minus b का होल स्क्वायर, ठीक है। कौन सा फार्मूला यूज हुआ भाई, यहाँ पे यूज हुआ है, कहाँ लिख दूँ, यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर a square plus b square minus two a b, ठीक है। अगर यहाँ पे प्लस होता तो यहाँ भी प्लस आ जाता, बात आ गई ना समझ में, ठीक है। अच्छा देखो, किसी भी रूट का स्क्वायर करते हो तो जो रूट के अंदर लिखी हुई होती है गिनती वही बाहर आती है। कैसे आती है, कैसे आती है? ये जो रूट है इस रूट की वैल्यू क्या है, इस रूट की वैल्यू है एक्चुअल में हाफ, वन अपन टू। और अगर हम इसका कर देते हैं स्क्वायर तो इसके ऊपर भी लग जाएगा स्क्वायर, ठीक है। तो पावर के ऊपर जब पावर होती है तो पावर की क्या होती है, मल्टीप्लाई इंटू टू, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर x की पावर कितनी बचेगी, वन, ठीक है। बात आ गई समझ में। तो यहाँ पे कितना निकल के आएगा, x प्लस ये कितना निकल के आएगा, ये निकल के आएगा x। यहाँ रूट x से रूट x कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा माइनस का टू। अच्छा अब इसे हमें करना है इंटीग्रेटेड, तो इंटीग्रेशन इस पूरे का dx, इंटीग्रेशन पूरे का dx, टर्म अलग अलग कर देते हैं, integration x dx plus integration one upon x d x minus two बाहर ले लो, इंटीग्रेशन किसका, वन डी एक्स, ठीक है। चलिए एक चीज़ और बता देते हैं। देखो यहाँ पर अगर तुमने ये सोचा कि हम वो फार्मूला लगाएं कि इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की power n, integration of x की पावर एन डी एक्स बराबर एक्स की power n plus one upon n plus one. अच्छा देखो यहाँ पे ये फार्मूला है एक्स की पावर एन डी एक्स बराबर एक्स की power n plus one n plus one, ठीक है। अगर वन अपान एक्स को हम देखें, अगर हम इसको ऊपर ले जाते हैं तो एक्स की पावर कितनी बनेगी, माइनस वन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन प्लस वन, नीचे आ जाएगा minus one plus one, x की पावर जीरो और नीचे जीरो, तो एक्स की पावर जीरो मतलब वन अपान जीरो, और जीरो से जब हम किसी भी नंबर को भाग कर रहे होते हैं तो कभी ख़त्म नहीं होती, मतलब कि ये अनडिफाइंड फॉर्म बन जाएगी, ठीक है। इसलिए वन अपान एक्स के इंटीग्रेशन का फार्मूला है कि वन अपान एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स आएगा हमेशा, ठीक है, बात आ गई समझ में। लेकिन अगर यहाँ एक्स स्क्वायर लिखा होता और तो हम उसको ऊपर ले जाते तो एक्स की पावर ऊपर कितनी बनती, माइनस दो, माइनस दो, यहाँ पर एन की वैल्यू हो जाती माइनस दो, तो माइनस दो माइनस दो, तब एक्स की घात माइनस वन और नीचे भी माइनस वन आ जाता, सॉल्व हो जाता। तो मत-, मतलब जब कभी सवालों में तुम्हें वन अपान एक्स दिखे तो लॉग एक्स लिखना है उसे, लॉग मॉड में एक्स, और अगर एक्स नीचे वन अपान एक्स की घात एक से भी ज़्यादा दिखती है, दो तीन चार पाँच छः, तो आप उसको ऊपर ले जाके इस वाले फार्मूले से ही सॉल्व करेंगे। ठीक है, बात आगे समझ में। चलिए ये क्या आ जाएगा, x square by two, direct कर रहा हूँ, प्लस ये बन जाएगा log x minus two x, ठीक है, और प्लस कांस्टेंट। ये हो गया आपका आंसर, सीधा सीधा सा आंसर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, x cube plus five x square minus four upon x square. ठीक है, देख के घबराना नहीं है सवाल को कि सवाल बहुत बड़ा है, कुछ नहीं बड़ा है। देखो जब हम सवाल सॉल्व करते थे फ्रैक्शन वाले लोअर क्लास में, क्या लिखा होता था वहाँ, one upon two plus three upon two, ऐसा लिखा होता था। तो उसको क्या लिखते थे, one plus three upon two. ठीक है, यानी कि ये डिनोमिनेटर एक बार यूज करते थे, समझ गए ना। तो ये सवाल कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, इस तरीके से हमको इसको कैसे लिख लेना है, इस तरीके से, बस आसान हो गया। कैसे देखो, इंटीग्रेशन, ठीक है, x cube upon x square बांट दिया सबके साथ में, plus five x square upon x square minus four upon x square d x. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्स स्क्वायर नीचे पावर दो ऊपर पावर तीन, तो कैंसिल आउट होके पावर एक बचेगी, प्लस यहाँ पे दोनों ही कैंसिल हो जाएंगी, नीचे भी दो ऊपर भी दो, तो फाइव बचेंगे, माइनस इसको ऊपर ले जाएंगे। ठीक है, इससे पहले वाले सवाल में हमने चर्चा करी थी कि अगर integration of one upon x है तो लॉग एक्स, लेकिन अगर नीचे वेरिएबल लिखा हुआ है और पावर वन से ज़्यादा है तो उसको ऊपर ले जाएंगे और फार्मूला फिर कौन सा लगाएंगे, एक्स की पावर एन डी एक्स बराबर एक्स की power n plus one upon n plus one plus कोई एक कांस्टेंट, कांस्टेंट इसमें भी ऐड होता है। ठीक है, कांस्टेंट वाली स्टोरी भी इंट्रोडक्शन वीडियो में बताई है, देख लेना। तो ये आ जाएगा फोर इंटू एक्स की power minus two d x. अब जैसे सारे न्यूमेरिकल्स में करते थे, क्या करते थे, सारे टर्म अलग अलग, तो एक्स डी एक्स अलग प्लस फाइव बाहर one d x minus four x की power minus two d x. ठीक है, ये क्या आ जाएगा, एक्स की power one plus one upon one plus one plus five into x minus four. देखो एक्स की power minus two plus one, n की जगह पे माइनस दो, नीचे minus two plus one plus c. ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। तो ये क्या बन जाएगा, x square upon two plus five x minus four, x की पावर कितनी, माइनस वन, और नीचे माइनस वन प्लस सी। इसका मतलब क्या हुआ, x square upon two plus five x minus minus plus one से डिवाइड किया तो same x inverse plus c. अब इसको फिर से नीचे भेज देंगे, कितना आ जाएगा ये, x square by two plus five x plus four upon x, four into one upon x as you wish plus c. ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, देख के क्या लगा कि सवाल बहुत ही आसान है, बशर्ते आपको फार्मूले सारे आते होने चाहिए। ठीक है, क्या है, x cube plus three x plus four upon root x d x, इसका इंटीग्रेशन हमें करना है। देखो सबसे पहले तो बता दूं कि ये जो रूट होता है ना, इसकी वैल्यू हाफ होती है। ठीक है, तो वही काम करना है जो हम पहले करते आए हैं। क्या, सबसे पहले इसको अलग-अलग बांट देंगे सबके साथ में, और फिर हम पावर ऐड कर लेंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे और फिर इंटीग्रेशन कर देंगे, सिंपल सा। ठीक है, चलिए देखें, integration x cube plus three x plus four upon x की पावर हाफ डी एक्स बराबर क्या होगा, इंटीग्रेशन, ब्रैकेट लगा लेते हैं क्योंकि अलग-अलग टर्म थोड़ा बाद में लिखेंगे, एक्स की पावर थ्री अपान एक्स की पावर हाफ, ठीक, plus three x upon x की power half plus four upon x की पावर हाफ डी एक्स। ठीक है, बात आ गई समझ में, बराबर। अब क्या करेंगे, नीचे से ऊपर ले जाएंगे, पावर माइनस की हो जाएंगी, तो x की पावर थ्री इंटू एक्स की power minus half plus three x into x की power minus half plus four into x की power minus half d x. ठीक है, पावर ऐड कर लो, कैसे, बेस बराबर है तो पावर ऐड या सब्ट्रैक्ट हो जाती है, तो x की पावर थ्री, देखो प्लस माइनस हाफ लिखेंगे, प्लस माइनस हाफ लिखेंगे तो माइनस ही हो जानी है, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, प्लस थ्री एक्स की पावर वन है, प्लस माइनस हाफ लिखेंगे यहाँ भी माइनस हो जाएगी, one minus half plus four, यहाँ पे भाई है ही नहीं दूसरा कोई एक्स, तो वैसे ही लिख देंगे डी एक्स। बात आ गई समझ में इतनी? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्स की पावर कितनी बचेगी, थ्री है, थ्री से आधी निकल जाएंगी तो ढाई बचेंगी, ढाई मतलब फाइव अपान टू, या एलसीएम लेके बराबर करो, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से वन घट जाएगा तो फाइव बाई टू। ठीक है, चाहे जैसे घटाओ। वैसे मेरा मानना है कि आप चाहे इंग्लिश मीडियम से हो चाहे हिंदी मीडियम से हो, लेकिन अगर आपको आधा, एक, ढाई, साढ़े तीन, चार ये सब आता है ना, तो इस टाइप के न्यूमेरिकल आप बहुत आसान पड़ते हैं और मज़ा बहुत आता है। इसलिए कोशिश करो कि वो अपने दिमाग में रखो, half, one, three and the half, four and the half, two and the half, इस टाइप से याद रखो, है ना। तो थ्री है, थ्री से आधा निकल जाएगा तो ढाई बचेगा। अब ढाई को हम फाइव बाई टू लिख सकते हैं, ठीक, डायरेक्ट लिख लिया देखते ही। या फिर क्या करेंगे भाई, यहाँ पे वन लेंगे, हर बराबर करेंगे, डिनोमिनेटर में टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स, सिक्स से वन सब्ट्रैक्ट होगा फाइव, फाइव बाई टू, तो एक्स की पावर यहाँ पे कितनी बची, five by two plus three into, यहाँ पे एक्स की पावर कितनी बचेगी, वन से हाफ जाएगा तो हाफ बचेगा। हाँ वो मैं बोला नहीं हूँ हिंदी से कि एक से आधा जाएगा तो आधा बचेगा, प्लस फोर एक्स की पावर कितनी, माइनस में हाफ।
D x, ठीक है। अब अलग अलग टर्म कर दो सारे, x की power five by two d x, इसका इंटीग्रेशन अलग, प्लस थ्री बाहर, क्यों कांस्टेंट है उसके साथ में वेरिएबल भी है, half d x plus four x की power minus half d x, ठीक है। चलिए कौन सा फार्मूला लगाएंगे, वही एक फार्मूला, कौन सा वाला, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स बराबर एक्स की power n plus one upon n plus one, ये फार्मूला, ठीक है। इंटीग्रेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स की power five by two plus one upon five by two plus one plus three x की power half plus one upon half plus one plus four x की power minus half plus one upon minus half plus one plus c constant, ठीक है। आप सॉल्व कर देंगे, x की power five by two plus one, one के नीचे वन मानो, टू से मल्टीप्लाई कराओ तो यहाँ भी टू आ जाएगा, तो five two seven by two, ठीक है। सेवन बाई टू का मतलब थ्री एंड द हाफ, तो ये था कितना, ये टू एंड द हाफ था, उसमें वन ऐड हुआ तो थ्री एंड द हाफ हो गया। देखो सीखो अगर उस तरीके से कितना आसान है, ढाई था एक ऐड हुआ साढ़े तीन हो गया। तो ट्वेल्थ में हो तो हिंदी इंग्लिश का कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता, तो कुछ चीज़ें जो हिंदी में है अच्छी वो सीख सकते हो, हिंदी मीडियम वाले जो इंग्लिश मीडियम से अच्छी चीज़ें हैं वो सीख सकते हैं, दोनों मिल बांट के चलते हैं। तो x की पावर कितनी, सेवन एंड द हाफ, नीचे भी कितना seven and the half plus three, यहाँ पे देखो x की पावर हाफ प्लस वन तो ये वन एंड द हाफ यानी कि थ्री बाई टू, तो x की पावर कितनी थ्री बाई टू, नीचे भी कितनी three by two plus four, यहाँ पर वन से हाफ गया तो हाफ बचा, यहाँ भी हाफ बचा, प्लस सी। अब क्या करना है, पावर एडजस्ट करानी है। देखो समथिंग बटा पावर में पी बाई क्यू हो अगर, मान लो इधर देखो ए अपान पी अपान क्यू हो, तो इसका मतलब है कि ए डिवाइड हो रहा है किससे, पी बाई क्यू से। हालांकि बहुत सारे बच्चों को ये चीज़ें पता होंगी, तो जिनको पता है वो ये नहीं सोचेंगे सर बड़ा जीरो से पढ़ा रहे हैं। कुछ बच्चों को इसमें भी प्रॉब्लम होती है, तो उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो फिर डिवाइड को काहे में बदलते हैं, मल्टीप्लाई में, तो क्यू ऊपर जाएगा पी नीचे आएगा, तो ये क्या हो जाएगा Q by P into A. समझे कुछ, A upon P by Q था, क्यू ऊपर चला गया ए के साथ में और पी बटा बचा नीचे, तो यहाँ भी कितना टू बाई सेवन हो जाएगा, क्या हो जाएगा टू बाई सेवन, और एक्स की पावर सेवन बाई टू। ये ध्यान रखना कॉन्सेप्ट काम आएगा। प्लस ये कितना हो जाएगा, थ्री है भाई, और ये आ जाएगा two by three, three by two है नीचे, टू बाई थ्री, एक्स की पावर कितनी three by two plus four into two by one और एक्स की power one by two plus C. देखो टू बाई सेवन एक्स की power seven by two, three से three cancel, plus two into x की power three by two plus four two जा एट एक्स की पावर हाफ प्लस सी। ये आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, x cube minus x square plus x minus one upon x minus one. अरे सर इसमें तो नीचे एक्स माइनस वन आ गया, कोई बात नहीं, आ गया तो उसका भी कटेगा। कैसे कटेगा देखते हैं। इसमें हम लोग थोड़ा सोचेंगे, थोड़ा सोचने का मतलब थोड़ा सा पेन रोकेंगे। क्यों रोकेंगे, हम देख सकते हैं कि यहाँ पे एक्स माइनस वन है, यहाँ एक्स माइनस वन है, अगर इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लें तो यहाँ भी एक्स माइनस वन मिल जाएगा। फिर overall overall x minus one common होके नीचे से एक्स माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, मतलब सवाल आसान हो गया। तो क्या करेंगे, इन दोनों पोर्शन से, इन दोनों टर्म से हम एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे। एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो एक्स क्यूब की जगह पे बचा एक्स माइनस एक्स स्क्वायर की जगह पे बचा वन, प्लस इसमें से वन कॉमन लेंगे तो कितना बचेगा, एक्स माइनस वन बचेगा, सेम जैसा लिखा है, और नीचे आ गया x minus one d x. ठीक है, इतनी बात आ गई बेटा समझ में। अब ओवरऑल कॉमन ले लो, ओवरऑल कॉमन क्या है, एक्स माइनस वन, तो बचा क्या, एक्स स्क्वायर प्लस वन बचा, और नीचे कितना आ गया, x minus one d x. X minus one से एक्स माइनस वन कैंसिल हो गया पूरा, तो अब आपके पास क्या बचा, x square plus one d x. अलग अलग टर्म कर दो, कैसे, x square d x plus one d x. इसमें तो पता ही कौन सा फार्मूला लगेगा, कौन सा वाला फार्मूला लगेगा, ये वाला लगेगा, x की पावर एन डी एक्स बराबर, अभी तक यही सब यूज हो रहा है, अब आगे सवाल आएंगे कठिन कठिन, मजा आएगा, कठिन कोई नहीं, बस फार्मूले आते हों। तो ये क्या हो जाएगा, x की power two plus one upon two plus one plus x और प्लस सी कांस्टेंट, ठीक है। तो ये हो जाएगा x की power three by three plus x plus c, यही आंसर हो गया आपका। यानी कि x cube minus x square plus x minus one upon x minus one का इंटीग्रेशन ये हो गया, ठीक है। इस तरीके से पेपर में लिख के आना, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, अच्छा अच्छा। पेपर में जब न्यूमेरिकल आए तो अच्छे से ऐसे लिख के आना, टॉपर बच्चों की ये निशानी होती, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे पढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन उससे भी आसान, कैसे देखो, मल्टीप्लाई करा देते हैं बस। वन में मल्टीप्लाई रूट एक्स से, ठीक, माइनस एक्स में मल्टीप्लाई रूट एक्स से। अब क्या करेंगे सर, बेटा अब कुछ नहीं करना है। अब मैं बताऊं, ये x की पावर जो रूट में लिख के तुमको डराया है, इसको लिख लो एक बटा दो हाफ माइनस यहाँ x की पावर वन है ही, और इसको लिख लो x की power one upon two d x, डर खत्म। यहाँ हो गया x की पावर हाफ डी एक्स, ठीक, माइनस यहाँ पे कितना हो जाएगा x की power one plus half, base बराबर पावर ऐड डी एक्स, दोनों टर्म बन गए। इसका इंटीग्रेशन करोगे तो कितना आ जाएगा, अच्छा एक बार लिख लेते हैं, x की power half d x minus x की पावर कितनी, थ्री बाई टू, हाँ याद रखिए अब three by two d x. इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा, x की power half plus one upon x की power half plus one minus इसका करोगे तो कितना आ जाएगा, three by two plus one upon three by two plus one plus c constant, sorry दिखा नहीं, अब देख लीजिए, x की power half plus one upon half plus one minus x की power three by two plus one upon three by two plus one plus c, ठीक है। अब क्या करना है, सॉल्व कर देना है बस। तो x की पावर कितनी बन जाएगी भाई, ये one plus half, one and the half यानी कि थ्री बाई टू, x की पावर थ्री बाई टू, नीचे भी वही थ्री बाई टू, माइनस ये कितना बनेगा, एक्स की power three by two plus one five by two, भाई यहाँ नीचे वन लेंगे, टू से मल्टीप्लाई कराएंगे, ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा फाइव बाई टू और ये भी five by two plus c. अच्छा, क्या ये चीज़ किसी बच्चे को समझ में नहीं आई? देखो जैसे one upon two plus one लिखा हुआ है, हमें इसको सॉल्व करना है। तो एक तो तरीका देसी अपना, क्या, एक में आधा जोड़ा तो डेढ़ हो गया, ठीक, डेढ़ हो गया तो मतलब तीन बटे दो हो गया, तभी तो डेढ़ मिलेगा। दूसरा तरीका क्या, ये ऐसा लिखा था, इसके नीचे वन, वन के नीचे वन कर लिया, टू से मल्टीप्लाई कराई तो कितना आ गया, one upon two plus two by two. अब क्या किया, one plus two upon two बराबर थ्री बाई टू, ठीक। ये प्रोसेस हर सवाल में तो नहीं बता पाएंगे, लेकिन इसमें देख लो। अब जैसे ये था, कितना लिखा हुआ था, three by two plus one लिखा हुआ था, इस वन के नीचे वन मान लिया क्योंकि हर बराबर करने, डिनोमिनेटर सेम करना, टू से मल्टीप्लाई करा दी, कितना आ गया, three by two plus two by two, तो कितना हो गया, three plus two upon two, ये आ गया फाइव बाई टू, ठीक है। ऐसे सॉल्व कर लेते हैं, फ्रैक्शन सॉल्व करना आता होना चाहिए, ठीक है। अब ये वाली प्रोसेस मैं पहले बता चुका हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू। ये, ये लॉजिक कोई मत लगा देना कि पावर यहाँ पे थ्री बाई टू है इसलिए टू बाई थ्री हो रहा। भाई जो नीचे अगर पी अपान क्यू की फॉर्म में लिखा गया है, नीचे पी अपान क्यू की फॉर्म में लिखा गया है तो वो क्यू अपान पी बन जाए, ठीक है। माइनस ये कितना हो जाएगा, टू अपान फाइव, एक्स की पावर कितनी, five by two plus c, ये हो गया आपका आंसर नंबर फोर्टीन, ठीक है। कैसे लिखना है, उसी तरीके से लिखना है। अच्छा अच्छा कैसे, जैसे यहाँ पे हम लिख देते हैं integration of one minus x root x d x बराबर इतना जकास, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, रूट एक्स ब्रैकेट में है three x square plus two x plus three, x के रिस्पेक्ट में हमें इसका इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। इतनी बात आगे समझ में, कैसे करेंगे, बिल्कुल पहले जैसा सवाल किया था वैसे ही करना है। ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, इंटीग्रेशन रूट एक्स into three x square plus root x into two x plus root x into three, और इसका x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करना है। ठीक, क्या करना है देखो, रूट एक्स को हम लिख सकते हैं कि पावर हाफ, x की power half into three x square, इधर भी हम वही करेंगे, x की power half into two x plus इधर भी वही x की power half into three d x. ठीक है, अब थ्री कांस्टेंट है, इसको अलग रखेंगे। वेरिएबल हमारे पास x की पावर कितनी है टू, यहाँ पे x की पावर कितनी है हाफ। जब बेस बराबर हो तो पावर क्या होती है, ऐड हो जाती है। इंटीग्रेशन ऑफ थ्री एक्स की पावर टोटल कितनी बन जाएगी, हाफ प्लस टू प्लस इधर भी वही टू तो बाहर हो जाएगा, ठीक है, और x की पावर कितनी बन जाएगी टोटल हाफ प्लस यहाँ पर x की पावर कितनी है वन प्लस इधर थ्री और x की पावर हाफ डी एक्स। ठीक है, एक बार पावर सॉल्व कर लेते हैं, कितना आ जाएगा देखो बेटा, थ्री इंटू एक्स की पावर कितनी, हाफ प्लस टू कितना हो जाएगा, two and the half means five by two. कैसे, ऐसे देखो बता चुके हैं ये, एक बार फिर से देख लो। जैसे हाफ है टू है, क्या करेंगे हाफ टू के नीचे वन लिख लेंगे ताकि डिनोमिनेटर सेम हो जाए आसानी से, टू से मल्टीप्लाई करा देंगे ऊपर नीचे, तो इधर आ जाएगा हाफ प्लस टू टू जा फोर अपान टू, तो फोर और वन मिलके कितने बन जाएंगे फाइव और अपान टू, तो यहाँ पे x की पावर कितनी five by two plus two into x की पावर थ्री बाई टू। कैसे, बिल्कुल ऐसे कर लेंगे, ठीक है, जैसे ये किया था वैसे ही इसको भी सॉल्व कर लेंगे, प्लस थ्री इंटू एक्स की पावर कितनी हाफ। अब सारे टर्म अलग अलग कर देंगे, थ्री बाहर, इंटीग्रेशन किसका, x की पावर फाइव बाई टू का with respect to x plus two integration of x की power three by two plus three बाहर इंटीग्रेशन x की पावर हाफ डी एक्स। ठीक है, इतनी बात आगे समझ में। कौन सा वाला फार्मूला लगाएंगे, वही फार्मूला जो अभी तक लगाते आए हैं, x की power n d x is equal to क्या, x की power n plus one upon n plus one plus c. C क्या होता है, एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट होता है। ठीक है, कितना आ जाएगा यहाँ, थ्री इंटू एक्स की power five by two plus one upon five by two plus one, ठीक है, प्लस टू X की power three by two plus one upon three by two plus one, ठीक है, प्लस थ्री एक्स की power one upon two plus one upon one upon two plus one plus c, three into x की पावर ओवरऑल अब कितनी बन जाएगी भाई, फाइव बाई टू में वन ऐड करना है तो वन को हम वन अपान वन लिख लेंगे, टू से मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये क्या बन जाएगा, five by two plus two by two means five plus two by two, तो फाइव और टू सेवन, फाइव टू सेवन, तो एक्स की पावर कितनी सेवन बाई टू और अपान बिल्कुल सेम वही बात है seven by two plus two, x की पावर कितनी बन जाएगी भाई, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कराएंगे इस वन में तो थ्री और टू फाइव बाई टू, नीचे कितना five by two plus three, x की पावर टू से ऊपर नीचे multiply two one three by two upon three by two plus c, ठीक है। अब देखो ये चीज़ मैंने पहले बताई थी, टू सेवन बाई टू है तो जब हम यहाँ पर ले जाएंगे इसको तो ये हो जाएगा टू बाई सेवन। कैसे हो जाएगा पहले बता चुके हैं, एक बार फिर से समझ लो। जैसे कि भाई ये लिखा हुआ है x की पावर सेवन बाई टू, इसको डिवाइड ही तो कर रहा है ये कौन, सेवन बाई टू, थ्री भी है इसके साथ में, ठीक है। तो थ्री इंटू एक्स की पावर सेवन बाई टू और इस डिवाइड को जब हम मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो डिनोमिनेटर न्यूमरेटर और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ गया two by seven, two by seven multiply किसके साथ करेगा, थ्री के साथ, तो थ्री टू जा कितना हो जाएगा six, six by seven into x की power seven by two, three into two by seven x की power seven by two plus two into two by five x की power five by two plus three into two by three और एक्स की power three by two plus c. कितना हो जाएगा ये सिक्स बाई सेवन, आंसर आ गया सिक्स बाई सेवन एक्स की power seven by two plus two two जा फोर बाई फाइव एक्स की power five point two plus three से थ्री कैंसिल तो टू एक्स की power three by two plus c. ये हो गया आपका आंसर। question नंबर सिक्सटीन हो गया है two x minus three cos x plus e की पावर एक्स, मतलब तीन फार्मूले इसमें यूज होने हैं। क्यों? क्योंकि तीन तरीके की बातें हो गई, एक तो ई की पावर एक्स, कास एक्स आ गया और एक्स आ गया, ठीक है। तो सबसे पहला काम हमारा क्या है, सारे टर्म्स अलग अलग कर लेने हैं, ठीक है। तो सारे टर्म्स अलग अलग कर लेने का मतलब हो गया टू एक्स डी एक्स अलग minus integration of three cos x d x और प्लस ई की पावर एक्स डी एक्स, ठीक है। अलग से फार्मूले नहीं लिखूंगा मैं यहाँ क्योंकि इस फार्मूले ही हैं ये, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम इनका कांस्टेंट टर्म बाहर कर लेंगे, टू बाहर कर लेंगे तो ये आ जाएगा एक्स डी एक्स माइनस इसमें थ्री बाहर कर लेंगे तो आ जाएगा cos x d x plus इसमें कुछ बाहर करने को है नहीं डी एक्स, ठीक है। देखो अब डायरेक्ट इंटीग्रेशन कर देना है, इसमें कौन सा वाला फार्मूला लगेगा भाई, एक्स की पावर एन वाला, तो ये क्या आ जाएगा टू इंटू एक्स की पावर वन है, यहाँ वन फार्मूले में आता है, upon one plus one minus three. Cos x का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स होता है, ठीक है। देखो बच्चा, integration of cos x d x ये होता है साइन एक्स, ठीक है। लेकिन अगर डी बाई डी एक्स हो, मतलब डिफरेंशिएशन किसका, कॉस एक्स का, तो ये आता है माइनस का साइन एक्स, ठीक। ऐसे फार्मूले लिख के याद करोगे तो याद रहेंगे सारे, डिफरेंशिएशन के भी फार्मूले और इंटीग्रेशन के भी फार्मूले। जहाँ भी फार्मूले लिखना दोनों ही डिफरेंशिएशन के और इंटीग्रेशन के एक साथ लिखना, याद रहेंगे, गलतियां नहीं होंगी, ठीक है। तो कॉस एक्स डी एक्स का इंटीग्रे कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन एक्स और कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस का साइन एक्स, ठीक है। चलिए प्लस ई की पावर एक्स, इसका इंटीग्रेशन वही रहता है, इसका चाहे इंटीग्रेशन हो चाहे डिफरेंशिएशन हो सेम रहता है, प्लस क्या कांस्टेंट एक्स सी, तो ये कितना आ जाएगा बेटा, टू इंटू एक्स की power two upon two minus three sine x और प्लस ई की power x plus c. Two से टू कैंसिल आउट, तो आपके पास बचेगा x square minus three sine x plus e की पावर एक्स प्लस सी। ये हो गया आपका answer, sorry x square minus three sine x plus e की पावर एक्स प्लस सी, ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। फार्मूले का तरीका यही रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करते हैं। क्या है question number seventeen, two x square minus three sine x plus five root x, ठीक है। सबसे पहले काम वही करना है जो सिक्सटीन में किया था, सबको अलग अलग बांटना है। Integration two x square d x Minus integration three sine x plus integration five root x को हम वन अपान टू लिख लेते हैं डी एक्स। टू को बाहर कर दीजिए तो आ जाएगा x square d x minus three बाहर कर दीजिए तो आ जाएगा साइन एक्स प्लस फाइव बाहर कर दीजिए तो आ जाएगा हाफ डी एक्स। ठीक है, अब इसमें एक ही फार्मूला है जो मैं तुम्हें समझा सकता हूँ, समझाने वाला, ये तो इससे पहले के वीडियो में बहुत चर्चा कर चुका हूँ। तो देखो इंटीग्रेशन साइन एक्स का अगर कर रहे हो, ठीक है, तो ये आएगा माइनस का कॉस एक्स प्लस सी, ठीक है, माइनस का कॉस एक्स प्लस सी। लेकिन अगर डी बाई डी एक्स मतलब कि डिफरेंशिएशन आप किसका कर रहे हो, आप साइन एक्स का, तो ये आएगा प्लस का कॉस एक्स। ठीक है, बात आ गई समझ में। चलिए बढ़ते हैं, इसमें तो वही लगाएंगे फार्मूला एक्स की पावर एन वाला, तो ये आ जाएगा एक्स की power two plus one upon two plus one minus three sine x का इंटीग्रेशन क्या आएगा, अरे बाप रे यहाँ पे डी एक्स लिखना था, तो साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा, माइनस का कॉस एक्स प्लस फाइव, यहाँ पे क्या हो प्लस सी। ठीक है, तो टू इंटू एक्स की power three upon three minus minus plus, ये वाला माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई होके प्लस दे देगा three cos x plus five, x की पावर हाफ है उसमें वन ऐड करेंगे तो थ्री बाई टू हो जाएगा, यानी कि डेढ़, ये भी हो जाएगा three by two plus c. अब ये आ जाएगा टू बाई थ्री एक्स की power three plus three cos x, दिख नहीं रहा, अब दिख रहा है, ठीक है, two by three x cube plus three cos x, ये कितना टू ऊपर जाएगा, यानी कि ये बन जाएगा five into two by three और एक्स की power three by two plus कितना सी, तो ये आ जाएगा two by three x cube plus three cos x plus ten upon three x की power three by two plus c. ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, बात आ गई समझ में। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
Question number eighteen क्या है, sec x into sec x plus tan x, तो सेक एक्स की मल्टीप्लाई करा लो अंदर, sec x into sec x plus sec x into tan x, दोनों टर्म अलग अलग। Sec x into sec x हो गया sec square x d x plus integration of किसका, sec x into tan x d x. ठीक है, अब देखो ये दोनों ही दोनों फार्मूले लिखे, दोनों फार्मूले लिखे हैं। Sec square x d x ये टेन एक्स का फार्मूला होता है, मतलब integration of sec square x d x बराबर टेन एक्स आता है, और integration of sec x into tan x ये सेक एक्स आता है। ठीक है, तो यहाँ पे आ गया टेन एक्स और यहाँ पे आ गया सेक एक्स प्लस क्या सी, ये हो गया आपका आंसर। ठीक, फार्मूले लिखूं लिखूं अच्छा ठीक, देखो integration of sec square x d x बराबर टेन एक्स। ठीक, अगर तुम डिफ्रेंसिएशन कर रहे हो किसका, टेन एक्स का, तो ये क्या आ जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। ठीक, अब अगर sec x into tan x का इंटीग्रेशन कर रहे हो तो ये आ जाएगा tan x sorry sec x. ठीक, लेकिन अगर तुम डिफरेंशिएशन कर रहे हो किसका, सेक एक्स का, तो ये आ जाएगा sec x into tan x. ठीक, बस इस तरीके से फार्मूले आपको एक जगह पे नोट करके याद करने हैं। बहुत आसान फार्मूले हैं, कुछ कठिन नहीं है। अच्छा, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, कोई फंक्शन है, इंट्रोडक्शन के वीडियो में मैंने बताया था, कोई फंक्शन है और उस फंक्शन का आप डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, डिफरेंशिएशन, और उस डिफरेंशिएशन का अगर आप इंटीग्रेशन कर दे रहे हैं, क्या कर दे रहे हैं, इंटीग्रेशन, तो वही फंक्शन निकल के आ जाएगा। ये इंट्रोडक्शन के वीडियो में बताया था, यहाँ पे वही लॉजिक चल रहा है जो आप लोगों को लग रहा है कि भाई सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन किया तो टेन एक्स आ गया, और ऐसे ही टेन एक्स का जब डिफरेंशिएशन किया तो सेक स्क्वायर एक्स आ गया, तो ये वही चीज़ है। ठीक है, कभी कभार इसको कैसे लिखा हुआ देख सकते हो तुम, डी एक्स से डी एक्स कैंसिल आउट नहीं होगा बट गायब कर देंगे, तो कैसा लिखा हुआ होगा, integration d f x is equal to f x, ये लिखा हुआ भी देख सकते हो। हाँ, क्वेश्चन नंबर 19 क्या है, sec square x upon cosec square x, इसका इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। क्या करेंगे देखो, सबसे पहले हम लोग करेंगे इसमें एक काम, वो काम क्या है देख लो। इंटीग्रेशन सेक स्क्वायर एक्स को हम लोग लिख लेंगे one upon cos square x, ठीक है, और कासेक स्क्वायर एक्स को हम लोग लिख लेंगे one upon sine square x d x. इतनी बात आ गई समझ में, ठीक है। अब क्या करेंगे देखो, अब इस डिवाइड का मतलब, इस लाइन का मतलब डिवाइड है, तो यानी कि वैसे तो हम इसे sine square x upon cos square x लिख सकते हैं डायरेक्ट, बट देखो cos square x divided by one upon sine square x d x, ठीक है। क्या करेंगे अगले स्टेप में, one upon cos square x multiplied, तो साइन स्क्वायर एक्स ऊपर अपान वन डी एक्स, तो ये क्या बन जाएगा, बन जाएगा sine square x upon cos square x d x. तो यहीं पर सारी चीज़ें सीख लो, कैसे जब ऐसा होता है तो फिर ऐसा हो जाता है। बहुत सारी चीज़ें डायरेक्ट करेंगे तो बहुत समय बचेगा, ठीक है। अब क्या करना है, ये क्या बन गया, ये बन गया टेन स्क्वायर एक्स, और टेन स्क्वायर एक्स का आपको कोई भी इंटीग्रेशन का फार्मूला अभी नहीं पता, ठीक है। क्या करेंगे भाई, टेन स्क्वायर एक्स का रिलेशन निकलता है सेक स्क्वायर एक्स से, कैसे निकलता है वो जुगाड़ बताते हैं, अगर याद नहीं है तो। एक फार्मूला होता है sine square theta plus cos square theta बराबर वन। आपको टेन स्क्वायर एक्स चाहिए है तो टेन तब बनता है जब साइन के नीचे कास जाते हैं, तो कास स्क्वायर थीटा से हमने दोनों तरफ भाग दे दिया, ठीक। तो ये हो गया tan square theta plus one बराबर सेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ से टेन स्क्वायर थीटा बराबर निकलेगा sec square theta minus one, ठीक है। कोई भी फार्मूला आप निकाल सकते हो, छः के छः रूल इससे निकल जाएंगे एक ही फार्मूले से, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। लेकिन ये याद हो तब तो मज़ा आता है। तो हम टेन स्क्वायर एक्स की जगह पे क्या लिख लेंगे, लिख लेंगे sec square x minus one और डी एक्स, ठीक है। अब अलग अलग तोड़ देंगे, sec square x d x minus one d x. Sec square x का इंटीग्रेशन टेन एक्स, वन का इंटीग्रेशन वही वेरिएबल जिसके रिस्पेक्ट में आप इंटीग्रेशन कर रहे हैं, प्लस सी। ये हो गया आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन समझ में आ गया कैसे ये काम किया। उसके बाद साइन, ये साइन स्क्वायर एक्स ऊपर चले गए, कास स्क्वायर एक्स नीचे आ गए, तो बन गया sine square x upon cos square x. इसको टेन स्क्वायर एक्स लिख लिया। टेन स्क्वायर एक्स का हमें इंटीग्रेशन का कोई फार्मूला नहीं पता था तो हमने उसको तोड़ लिया, sec square x minus one लिख लिया, अलग अलग कर दिया, इंटीग्रेशन कर दिया, बस सवाल सॉल्व। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी करते हैं अब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है two minus three sine x upon cos square x d x. उसी तरीके से बांट देंगे जैसे अंश और हर करके बांटते थे, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर करके कैसे बांटेंगे देखो, टू के नीचे ले आएंगे कास स्क्वायर एक्स को, माइनस थ्री साइन एक्स के नीचे ले आएंगे भी कास स्क्वायर एक्स को, और इंटीग्रेशन डी एक्स। ठीक है, अब देखो ये two into one upon cos square x है तो ये बन जाएगा sec square x, two into sec square x minus, इसमें देखो क्या करना है, थोड़ा सा काम, साइन एक्स लिखा हुआ है आपके पास, दो कास लिखे हुए हैं तो दोनों को हम ऐसे ऐसे लिख लेंगे, cos x into cos x d x. ठीक है, क्या करेंगे, two sec square x minus sine x upon cos x, ये क्या बन जाएगा टेन एक्स, और एक बचा वन अपान कास एक्स, वो क्या बन जाएगा सेक एक्स। देखो बांट देंगे, टू बाहर आ जाएगा, sec square x d x minus three बाहर आ जाएगा, और इसको थोड़ा ऐसे लिख लेंगे sec x into tan x d x. तो sec square x, sec square x का इंटीग्रेशन टेन एक्स और sec x into tan x का integration sec x plus c. ये ये सवाल हो गया। ठीक है, क्या किया, बांट दिया, लिख लिया, अरेंज कर लिया, इंटीग्रेशन कर दिया, आंसर आ गया। बस इतना सा काम है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हम लोग देख लेते हैं क्या है। The anti derivative of root x plus one upon root x equals, चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उसमें से कोई एक सही होगा। ठीक है, एंटी डेरिवेटिव का मतलब होता है इंटीग्रेशन करना। ठीक है, जैसे डिफ्रेंसिएशन का मतलब हम एक बार डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो जो हमें मिलता है वो उसका फर्स्ट डेरिवेटिव होता है, यानी कि डेरिवेटिव निकाले जाते हैं उसमें। उसी तरीके से हम इंटीग्रेशन करते हैं तो वो एंटी डेरिवेटिव होते हैं, ठीक है। तो इसमें भी हमें इंटीग्रेशन ही करना है। किसका करना है? Root x plus one upon root x का। चलिए शुरू करते हैं। इंटीग्रेशन ऑफ किसका? Root x plus one upon root x. किसके रिस्पेक्ट में करेंगे? एक्स के रिस्पेक्ट में ही करेंगे क्योंकि वही वेरिएबल है। तो root x d x plus one upon root x d x, ठीक है। रूट एक्स को हम लोग लिख लेंगे एक्स की पावर हाफ डी एक्स। इधर भी हम लोग रूट एक्स नीचे लिखा हुआ है उसको लिख लेंगे हाफ डी एक्स। तो एक्स की power half d x plus x की power minus half d x, ऊपर ले जाएंगे पावर माइनस की हो जाएगी, ठीक है। समझ गए बात को। इसमें वही फार्मूला लगाएंगे, कौन सा वाला? X की power n d x, integration of x की power n d x is equal to x की power n plus one upon n plus one plus एक कांस्टेंट, ठीक। ये इंटीग्रेशन कांस्टेंट होता है। इसके बारे में हम इंट्रोडक्शन के वीडियो में चर्चा कर चुके हैं कि ये कैसे आता है। बराबर क्या आएगा यहाँ? X की power half plus one upon half plus one plus इसमें क्या आएगा? X की power minus half plus one upon minus half plus one plus c, ठीक है। X की पावर कितनी बन जाएंगी? हाफ प्लस वन तो वन इन द हाफ, यानी कि one upon two plus one को हम लिख लेंगे वन अपान वन, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर सेम करेंगे, तो two plus one three by two, power कितनी आ जाएगी? थ्री बाई टू, और यहाँ भी कितनी आ जाएगी नीचे भी थ्री बाई टू प्लस इसमें क्या आएगा? वन से हाफ चला जाएगा तो हाफ बचेगा, यानी कि पावर वन अपान टू, नीचे भी one upon two plus c, ठीक है। अब ये थ्री बाई टू ऊपर पहुंचेगा तो हो जाएगा two by three, two by three x की power three by two plus ये हो जाएगा टू बाई वन यानी कि टू एक्स की power one upon two plus c. अब ये वाला आंसर हम अपने ऑप्शंस में मैच करा लेंगे कौन सा है। देखो यहाँ पे आ रहा है टू बाई थ्री, यहाँ पे टू बाई थ्री आ रहा, वहाँ भी टू बाई थ्री देखेंगे, वन अपान थ्री है तो ये तो हो ही नहीं सकता, खत्म। टू बाई थ्री ठीक मैच हो गया, लेकिन यहाँ एक्स की पावर कितनी है? थ्री बाई टू, यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है? टू बाई थ्री, ये भी खत्म। अच्छा ऑप्शन नंबर सी, ये डी हमने बाद में पहले लिख दिया, सी बाद में लिखा, तो कोई इशू नहीं है, देख लेना।
Three by two, two by three ये भी नहीं है, तो सी वाला होगा। मैच कर लेते हैं कंफर्म करके, तो two by three, two by three, x की पावर थ्री बाई टू, एक्स की power three by two, x की power three by two plus two plus two, फिर एक्स की पावर हाफ, एक्स की पावर हाफ प्लस सी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया, सी वाला। यानी कि इस वाले सवाल में कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, C. Correct option is C, ये आंसर हो गया। ठीक है, आप क्वेश्चन नंबर हम समझ में आ गई बात। चलो एक बार फिर से देख लो। ये चार ऑप्शंस दिए गए थे, ये न्यूमेरिकल था, बंटवारा किया, पावर सही करी, इंटीग्रेशन किया, अरेंज किया, आंसर आ गया, ऑप्शंस में मैच कर लिया, जो था वो लिख दिया, सवाल खत्म। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है, if d by d x of f x is equal to four x cube minus three upon x के power four such that f two is equal to zero then f x is, तो एफ एक्स क्या होगा। तो d by d x of f x दिया गया है हमें इतना, और हमें चाहिए एफ एक्स। तो अभी बताया था इससे पहले वाले वीडियो में कि किसी भी फंक्शन का अगर आप डिफरेंशिएशन किए हुए हो और अगर उसका इंटीग्रेशन आप कर देते हो तो वही फंक्शन निकल के आता है बाहर, यानी कि एफ एक्स आ जाएगा, और आपको एफ एक्स चाहिए। तो आप देखो सवाल समझो, गिवन है आपको d by d x, given है d by d x of f x कितना, four x cube minus three upon x की पावर फोर। अब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तभी तो एफ एक्स मिलेगा। तो integration of d by d x f x d x, d by d x f x का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, d by d x f x बराबर इतना है तो इसका भी इंटीग्रेशन करेंगे। ठीक, बस यही समझना है। Four x cube minus three upon x की पावर फोर, इसका भी इंटीग्रेशन। ठीक है, चलिए बढ़ें आगे, ब्रैकेट ओपन करते हैं। तो four x three d x minus integration of three upon x की पावर फोर डी एक्स। ठीक है, तो फोर बाहर, तो एक्स की पावर थ्री डी एक्स, इधर थ्री बाहर, और एक्स की पावर फोर को ऊपर ले जाओगे तो माइनस की फोर हो जाएगी डी एक्स, ठीक। अच्छा इधर देखो, इतना काम किया इसमें, जैसे ही इंटीग्रेशन किया तो ये क्या निकला, ये एफ एक्स निकला। क्या निकला, एफ एक्स निकला। ये अब आ गया आपके पास एफ एक्स बराबर फोर एक्स की power three plus one upon three plus one, वही फार्मूला, माइनस थ्री एक्स की power minus four plus one minus four plus one plus c, एक कांस्टेंट, ठीक है। बात आ गई समझ में। अब देखो फोर इंटू एक्स की power four upon four minus three x की power minus three, minus four से प्लस वन तो माइनस थ्री अपान नीचे माइनस थ्री प्लस सी, ठीक है। फोर से फोर कैंसिल आउट, माइनस यहाँ प्लस इसको कर देगा और थ्री से थ्री चले जाएंगे, तो अब आपके पास बचेगा एक्स की पावर फोर प्लस एक्स की पावर माइनस थ्री प्लस सी। इसको आप लिख सकते हो एक्स की power four plus one upon x की पावर थ्री प्लस सी, ठीक है। अब देखो जो ऑप्शंस थे आपके उसमें कहीं भी सी तो है नहीं, मीन्स हमें सी की वैल्यू फाइंड करनी है, और सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए एफ टू की वैल्यू जीरो दे रखी है उसने। क्या दे रखी है, जीरो दे दिया हुआ है एफ टू का मान। तो ये एफ एक्स आ गया आपका, ये जो आया है ये एफ एक्स आया। अब अगर हम एक्स को रिप्लेस कर देते हैं टू से तो ये एफ टू हो जाएगा, एफ टू, टू की पावर फोर, इधर भी वही काम, एक्स को रिप्लेस करेंगे टू से, प्लस वन अपान टू की पावर थ्री प्लस कितना सी। और न्यूमेरिकल में क्या दिया हुआ है, एफ टू की वैल्यू जीरो है, यानी कि ये जो मान निकाला है आपने ये, ये बराबर का है क्या है, जीरो के, ठीक है। अब हम इसको और इसको सॉल्व कर लेंगे, एफ टू जीरो हो ही गया, क्लियर हो गई बात। तो टू की पावर फोर कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन प्लस टू टू जा फोर टू जा एट प्लस सी बराबर कितना, जीरो। एलसीएम लेंगे, यहाँ पे वन एट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन एट जा वन टू एट, एट सिक्स जा फोर्टी एट, फोर कैरी, एट वन जा एट फोर ट्वेल्व, सिक्सटीन एट जा one two eight upon eight plus one upon eight plus c बराबर कितना, जीरो। तो ये आ गया हर बराबर, मतलब डिनोमिनेटर सेम, तो one two eight upon one upon eight plus c is equal to कितना, जीरो। सॉरी, अब ये आ जाएगा कितना, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा one two nine by eight plus c बराबर जीरो।
देखो यहाँ पे कितना आया था, one two nine upon eight plus c बराबर जीरो आया था, तो सी बराबर कितना हो जाएगा, minus one two nine upon eight. ठीक, अब इस सी की वैल्यू हम कहाँ रख देंगे, एफ एक्स ही तो निकालना था, यहाँ रखेंगे इसमें, तो एफ एक्स बराबर कितना आ जाएगा, एफ एक्स बराबर आ जाएगा एक्स की power four plus one upon x की पावर थ्री और minus one two nine upon eight. Option check कर लो किसमें माइनस का आ रहा है one two nine upon eight, तो देखो इसमें प्लस का वन टू नाइन है, ये तो हो ही नहीं सकता, इसमें माइनस वन टू नाइन है, इसमें प्लस वन टू नाइन, ये भी नहीं होगा, बी और सी तो हो ही नहीं सकते, ए और डी में से कोई एक सही होगा। अब हम अपना एक्स मैच कर लेते हैं। एक्स में क्या है हमारा, एक्स की power four plus one upon x cube है, तो एक्स की power four plus one upon x cube है, यही सही हो गया। इसमें क्या है, x cube plus one upon x, तो ये नहीं होगा, पहला वाला ऑप्शन सही हो गया। तो क्या लिख देंगे हम, लिख देंगे hence correct option is A. बात आ गई समझ में, क्या करना था सवाल में, d by d x f x की वैल्यू दी गई थी आपको, आपने इंटीग्रेशन किया तो आपको एफ एक्स मिल गया। ठीक, इंटीग्रेशन इसका किया तो उधर भी करना था, बराबर था दोनों का, सॉल्व किया, इंटीग्रेशन कंप्लीट हो गया। इंटीग्रेशन कंप्लीट होने पर एफ एक्स बराबर आपको मिल गया एक्स की power four plus one upon three plus c. अब सी की वैल्यू निकालने के लिए हमें शर्त दे रखी थी न्यूमेरिकल में कि f two is equal to zero है, तो एफ टू बराबर जीरो कर दिया तो ये वाली वैल्यू भी जीरो के बराबर हो गई। यहाँ से सॉल्व किया तो सी की वैल्यू कितनी निकली, सी की वैल्यू निकली माइनस वन टू नाइन। अब इस सी की वैल्यू को हमने यहाँ पे पुट कर दिया, आंसर अपना मैच कर लिया, हमारा ऑप्शन कौन सा सही आ गया, ए। अगर आपको ये न्यूमेरिकल समझ में आ रहे हैं प्रॉपर अच्छे से तो वीडियो को लाइक अवश्य करते रहिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करिए भाई। Thanks for watching.